Hello students, welcome in Nav Bharti family. मैं हूं Priya_Sharma और हम पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री इलेवेंथ की। ये चैप्टर सेकंड है जो कि है एटॉमिक स्ट्रक्चर। इसके ऑलरेडी दो लेक्चर हो चुके हैं, ये थर्ड लेक्चर है। थर्ड लेक्चर में हम लोग पढ़ रहे हैं determine the value of E by M ratio. Basically E by M ratio हम लोगों ने पिछले लेक्चर में कैलकुलेट कर लिया था, जो कि क्या था, इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोगों ने डिटरमाइन किया था। और क्या था इसका वैल्यू, 1.76 मल्टीप्लाई बाय ten raise to the power eight coulomb per gram. ये वैल्यू आई थी हमारे ई बाय एम रेशियो की, जो कि सर जे जे थॉम्सन जी ने डिटरमाइन की थी। अब हम फर्दर देखेंगे कि देखिए determine of E M value, तो जो ये ई बाय एम वैल्यू है ये कांस्टेंट होती है। बेसिकली ये जो ई बाय एम वैल्यू है ये कांस्टेंट होती है फॉर ऑल, ठीक है। अब फर्दर बात यह है, इलेक्ट्रॉन की बात करें जिसका मतलब होता है कि नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल जो है वो यूनिवर्सल है और it is common to all atom. ये सारे एटम्स के लिए कॉमन है, मतलब जितने भी एटम्स होंगे उसके अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन का आपका चार्ज होगा ना वो सबका सिमिलर होगा और सबका ई बाय एम रेशियो भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा, सबका सेम होगा। तो देखो आप चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना पाया गया, minus one point six zero two multiply by ten raise to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो ये था इलेक्ट्रॉन का बेसिकली चार्ज, है ना। तो अब आप देखिए ये इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वो कैसे मतलब मिला, कैसे डिस्कवर हुआ इलेक्ट्रॉन का चार्ज, कैसे पता चला हमें, क्योंकि सर जे जे थॉम्सन ने तो इसका बिल्कुल भी चार्ज के बारे में बताया ही नहीं था, उन्होंने जस्ट रेशियो बताया था ई बाय एम वैल्यू का, ठीक है। तो अब हम चलते हैं पता लगाने कि भाई चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकाला गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप ये देख लीजिए charge of on the electron is, मैं आपको बता चुकी हूँ, minus one point six zero two multiply by ten raise to the power minus ninety coulomb. चलते हैं आगे, देखिए तो कैसे पता चला हमें चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकाला गया। वो निकाला with the help of oil drop experiment. जो साइंटिस्ट थे आर के मिलिकन, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, that is oil drop experiment, और उसकी हेल्प से हम लोगों ने निकाला चार्ज, निकाला किसका, इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं सबसे पहले कि क्या सेटअप था मिल्की मैन का, क्या सेटअप था मिलिकन जी का ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट के लिए, और उन्होंने कैसे फाइंड आउट किया चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो देखिए इस तरीके का कुछ जो है सेटअप था। अब इसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे कि सेटअप जो है क्या-क्या है। सबसे पहले देखो उन्होंने एक चैम्बर लिया है, ठीक है। ये पूरा चैम्बर है, ये, आ, बेसिकली गोल शेप का भी हो सकता है, आप इसको इस तरीके का भी ले सकते हो चैम्बर, जैसे कि यहाँ से गोलाई हो सकती, जिसे हम बोलते हैं सिलेंड्रिकल, है ना, तो वो भी आप ले सकते हो, ठीक है। अब देखो उन्होंने इस तरीके का चैम्बर लिया, उसके बाद उन्होंने क्या-क्या लगाया, उन्होंने यहाँ पर लगाया है, ये आपको दिख रहा होगा बेसिकली, यहाँ पर उन्होंने लगाया है कुछ एक ऐसा एपरेटस जिससे कि आप, आप जानते हो, आप जाते होगे कभी भी अगर गली में पहले आता था कोई सामान बेचने वाला तो वो फुसफुस जो होता है जिसको दबाकर ना रबड़ की तरह दबाकर और कुछ निकलता है, तो ये फुसफुस है। ये क्या है, जनरल भाषा में फुसफुस है। इस फुसफुस को जैसे ही आप दबाओगे ना तो यहाँ पर क्या है, देखो ये बोतल किसकी है, ये इसके अंदर तेल भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है इसके अंदर, ऑयल भरा हुआ है भाई, ठीक है, तेल भरा हुआ है इसके अंदर। और जैसे ही आप ये फुसफुस को दबाओगे ना तो जो ये तेल है ना वो स्प्रे के रूप में यहाँ पर दिखेगा आपको। क्या दिखेगा, यहाँ पर स्प्रे के रूप में दिखेगा आपको। बात आई समझ में? देखो यहाँ पर आपको स्प्रे के रूप में दिखेगा। जैसे ही आप इस फुसफुस को दबाओगे, जो ये तेल है यहाँ पर इस बोतल में रेड रंग का, वो तेल जो है निकल कर और स्प्रे की फॉर्म में यहाँ पर बिल्कुल छिड़क जाएगा इस चैम्बर में, ठीक है। तो ये काम है जो ये बाहर फुसफुस लगा है उसका, ठीक है। और भी समझ नहीं आए तो आपके घर में डिओड्रेंट होगा ना, उस डिओड्रेंट को जब आप उसके बटन को दबाते हो तो उसमें से जैसे स्प्रे निकलता है ना, वैसे ही यहाँ पर तेल निकलेगा, वैसे ही यहाँ पर ऑयल का स्प्रे आएगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस काम के लिए है। अब हम चलते हैं ये टेलीस्कोप। टेलीस्कोप हम लोगों ने क्यों लगाया है, ताकि हम जो भी यहाँ पर एक्टिविटी हो जा हो रही है ना उसको हम देख पाएँ ढंग से, एकदम ऑब्जर्व कर पाएँ, ठीक है। तो इसलिए तो हमने यहाँ पर ये टेलीस्कोप लगाया है। अब आपको इस दोनों चीज़ों की वर्किंग समझ में आ गई, इन दोनों चीज़ों की। चलो अब हम देखते हैं और क्या-क्या लगाया हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर इन्होंने दो इलेक्ट्रोड लगा रखे हैं, देखो एक ये येलो कलर का दिख रहा है आपको, एक तो ये, एक ये। ये इन्होंने क्या लगा रखे हैं, इलेक्ट्रोड। देखो ये जो प्लेट है ना, प्लेट, ये प्लेट जो है ये इलेक्ट्रोड है, ठीक है। तो ये इन्होंने लगा रखा है, सेटअप कर रखा है। और देखो इसको तो इन्होंने कर रखा है पॉजिटिवली चार्ज, देखो इस वाले को तो पॉजिटिवली चार्ज कर रखा है और इस वाले को इसने नेगेटिवली चार्ज कर रखा है। और भाई क्या लगा रखा है इन्होंने, इन्होंने लगा रखा है इस सेटअप में मिल, Millikan जी ने एक लगा रखा है इन्होंने एक्सरे, मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा सोर्स लगा रखा है जिससे कि क्या निकल रही है, ये एक्सरे निकल रही है और चैम्बर में जा रही हैं, ठीक है। एक तो ये चीज़ है। अब और क्या क्या चीज़ दिख, दिखाई दे रही है हमें, एक आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो ये प्लेट है ना, ये ऊपर वाली प्लेट, इसमें आपको ये होल दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ये होल भी जो है पिन होल, यहाँ पर लिखा हुआ भी है पिन होल, ये भी यहाँ पर है सेटअप में। तो चलो ये पूरा सेटअप हो गया। अब हम चलते हैं हमारे काम की तरफ, क्या काम है हमारा, अब हमें क्या-क्या इसमें हो रहा है ये पता करना है। अब आप देखिएगा कि सबसे पहले क्या हुआ कि जो ये दो प्लेटें हैं ना, ये जो दो प्लेट हैं, मैं इसको कलर चेंज करती हूँ, ये जो दो प्लेट है बेसिकली, ये वाली जो दो प्लेट, इन प्लेटों को पहले जो है चार्ज नहीं कर रखा है, मतलब आप ये मानो कि इनमें जो बैटरी है ना वो जो है नहीं लगा रखी है, ठीक है। हम लोगों ने कोई भी चार्ज इसके अंदर नहीं लगा रखा है, किसी भी बैटरी से इसे कनेक्ट नहीं कर रखा है स्टार्टिंग में। तो क्या होगा, तो क्या होगा स्टार्टिंग में, जब कोई भी बैटरी कनेक्ट नहीं कर रखी है तो बस इतना सा होगा कि यहाँ से जैसे ही फुसफुस कोई दबाएगा तो यहाँ से तेल जो है बिल्कुल स्प्रे हो जाएगा और तेल जो है धीरे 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 इस चैम्बर में आएगा, ठीक है, इस होल के थ्रू, ये जो होल है इसके थ्रू तेल जो है नीचे चैम्बर में आएगा। अब ये कहानी तो हो गई, तेल नीचे आ गया। अब देखिए आगे क्या कहानी होने वाली है। होगा ये कि जब कोई भी इन जो जो इलेक्ट्रोड है, ये वाला इलेक्ट्रोड और ये वाला इलेक्ट्रोड, जब यहाँ पर कोई भी हम लोगों ने चार्ज नहीं लगाया है, कुछ भी हम लोगों ने अप्लाई नहीं किया है बैटरी वगैरह, तो क्या होगा बेसिकली जो ये ऑयल ड्रॉप है ना, वो ऑयल ड्रॉप चुपचाप आके नीचे गिरते रहेंगे, जैसे कि आपको दिखाई दे रहे होंगे, है ना। अब आप देखो जो ये वाला चैम्बर है ना, ये वाला बीच वाला चैम्बर, इस चैम्बर में बहुत सारी चीज़ें होंगी। इस चैम्बर में एक तो क्या है, एयर है, एयर के पार्टिकल्स हैं, ठीक है, एयर के पार्टिकल्स हैं, ऑलरेडी एयर है। और साथ ही साथ हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ पर एक्सरे जो है, एक्सरे हमने प्रोवाइड करवाई है। एक्सरे आपको पता है इसके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। अब क्या होगा फिनोमिना इस पूरे बॉक्स में, इस बॉक्स में ये होगा कि जो ये एक्सरे है बेसिकली ये इतनी ज़्यादा एनर्जी की है कि जो ये एयर के जो बबल्स है ना, एयर के बबल्स, जो ये एयर के बबल्स हैं, इसको ये पेनिट्रेट कर जाएगा, ठीक है। ये जो एटम है एयर्स के, बेसिकली एटम बोलेंगे, इसको ये क्या कर जाएगा, पेनिट्रेट कर जाएगा। मैं इसको आपको अलग से समझाती हूँ ऊपर, है ना, इसको जो खाली स्पेस है उसमें समझाती हूँ मैं आपको, अच्छी तरीके से समझ में आएगा। देखो ये रहा पार्टिकल किसका, एयर का, ठीक है। ये हमारा एक्सरे, ठीक है, एक्सरे चली गई इसके अंदर। एक्सरे ने क्या किया, जो एटम है एयर का, है ना, जो पार्टिकल है एयर का, इसके अंदर से, मतलब आपको पता है एक्सरे का पेनिट्रेशन पावर इतना ज़्यादा होता है कि एक्सरे ने क्या किया, इस एटम को, है ना, पेनिट्रेट कर दिया, इसको छेद कर दिया इसके अंदर से, और क्या बाहर निकाल दिया, इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया, ठीक है। और क्या रह गया, पॉजिटिव रह गया, अंदर क्या रह गया, पॉजिटिव रह गया। बात समझ में आ गई, इलेक्ट्रॉन जो है बाहर निकाल दिया। अब देखो यहाँ पर ये ये सारी प्रोसेस कहाँ पर हुई है, ये सारी प्रोसेस हुई है इस चैम्बर के अंदर। तो देखो अब जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है ना वो बच गए, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गए, ठीक है। अब जो ये ऑयल ड्रॉप आ रही थी ना, ये जो ऑयल ड्रॉप आ रही है ना ऊपर से, इन इलेक्ट्रॉन ने क्या किया, सॉरी इन ऑयल ड्रॉप ने क्या किया, इस इलेक्ट्रॉन को ले लिया, ग्रैब कर लिया। ये जो इलेक्ट्रॉन एक्सरे ने निकाल दिया था ना एयर के एटम से, वो इलेक्ट्रॉन ये जो ऑयल ड्रॉप है इसने क्या किया, कैच कर लिया। बात आई समझ में? अब देखो सिचुएशन क्या हो गई।
अब सिचुएशन क्या हो गई, बहुत ही मज़ेदार सिचुएशन हो गई है। अब देखो आप क्या सिचुएशन हो गई। हुआ ये है कि ये जो ऑयल ड्रॉप है बेसिकली, मान लो ये ऑयल ड्रॉप कुछ इस तरीके का है, ठीक है। इस ऑयल ड्रॉप ने अपने अंदर कौन सा चार्ज ले लिया, नेगेटिव चार्ज ले लिया, क्योंकि इसने क्या ले लिया, इलेक्ट्रॉन ले लिया। और खुद ये एक्सरे ने जो एयर का एटम है उसको क्या कर दिया था, पॉजिटिव कर दिया था, उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल के। तो अब आप देखो ये जो ऑयल ड्रॉप, ऑयल ड्रॉप है बेसिकली जो नीचे गिर रही थी उसके अंदर कौन सा चार्ज आ गया है, नेगेटिव चार्ज आ गया है। अब आप देखो जो ये ऑयल ड्रॉप है जिसके अंदर नेगेटिव चार्ज आ गया है, जिसने अपने अंदर नेगेटिव चार्ज ले लिया है बेसिकली, ठीक है, तो क्या होगा, अब इसके अंदर दो फोर्स काम कर रहे होंगे, ठीक है। एक तो फोर्स होगा ऊपर वाला, एक फोर्स है नीचे वाला। नीचे वाला फोर्स कौन सा है, ग्रेविटेशनल फोर्स, जो कि आप पढ़ते हो फिजिक्स में। और ऊपर वाला फोर्स कौन सा लगेगा, ऊपर वाला फोर्स कब लगेगा, जब हम क्या करेंगे, इसको बैटरी से जोड़ देंगे, ठीक है ना। इसको हमने क्या किया, बैटरी से जोड़ दिया, तो कौन सा फील्ड लगेगा, जब आपको पता है ये नेगेटिव चार्ज ऑयल ड्रॉप है, नेगेटिवली चार्ज जो ऑयल ड्रॉप होता है ये ऊपर किसकी प्लेट है, पॉजिटिव की प्लेट है। तो पॉजिटिव की प्लेट जो ऊपर है ये आपस में अट्रैक्शन करेंगे। और जब फिजिक्स के अंदर हमने पढ़ा है कि force between negative and positive is called electrostatic force, ठीक है ना, जो पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में खींचते हैं उसको अट्रैक्शन अट्रैक्शन भी बोलते हैं बेसिकली हम, ठीक है। और ये इसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी बोल सकते हैं। तो ऊपर कौन सा फोर्स लग, ये लगेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ऊपर की साइड किसका लग रहा है फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है। नीचे कौन सा लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। अब ये जब दोनों फोर्स लगेंगे ना, और हमने एक ऐसा वोल्टेज अप्लाई करेंगे कि ये जो दोनों फोर्स है, यानी जो एफ ई बराबर, अगेन बताती हूँ मैं आपको एक बार अच्छी तरीके से साफ कर दूँ इसको पहले पूरा। देखो देखो होगा क्या, एक ऐसी आएगी सिचुएशन जब एफ ई यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है इक्वल हो जाएगा, ठीक है। हम सब ये किससे ऑब्जर्व कर रहे हैं, इस टेलीस्कोप से। जो ऑयल ड्रॉप है उसने नेगेटिव जो है अपना लिया है, इलेक्ट्रॉन ले लिया है, और इलेक्ट्रॉन ले लिया है तो ऊपर वाली प्लेट इसको आकर्षित करेगी, अट्रैक्ट करेगी, जो कि पॉजिटिवली चार्ज है, और नीचे जो है कौन सा फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, ठीक है। अब एक टाइम ऐसा आएगा जब ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है इक्वल हो जाएगा। अब इसमें इसमें देखो
आपको पता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कैसे लिखते हैं?
Q one Q two upon R square, यही होता है फॉर्मूला कुछ कुछ, ठीक है। और इज इक्वल टू आपका ये जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होता है उसे कैसे लिखते हैं, एम जी, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कैसे लिखते हैं, Q one Q two upon R square, और जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होता है उसको लिखते हैं अपन एम जी। ग्रेविटेशन और मास, इन सब की वैल्यू सबको पता होती है। क्यू वन जो है वो यहाँ पर है इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो कि हमें निकालना है, और क्यू टू जो है वो है यहाँ पर जो बैटरी हमने लगाई है इसका चार्ज, ठीक है। और आर स्क्वायर है distance between in this two charge, ठीक है। हमें सब कुछ पता है। देखो आप, हमें क्या क्या पता है।
हमें क्या क्या पता है? हमें ये आर स्क्वायर पता है, ये Q2 पता है, जो हमने बैटरी अप्लाई करी है, जो चार्ज अप्लाई किया है थ्रू द बैटरी, वो हमें पता है जो कि Q2 है। हमें M पता है, हमें G पता है। निकालना क्या है हमें? ये Q1, Q1 that is charge of electron. इन सब की वैल्यू रख के हम चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे, जो कि क्या निकलेगा भाई, बोलो क्या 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 निकलेगा? वो निकलेगा minus one point six zero two ten raise to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, आई होप ये Millikan ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा क्योंकि मैंने बहुत कोशिश करी है कि आपको अच्छी तरीके से समझा पाए। ठीक है, तो चलिए देखिए आगे चलते हैं। तो देखिए क्या निकल के आया है चार्ज हमारा, ये देखिए ऊपर ये रहा चार्ज, ये चार्ज है one point six zero two ten raise to the power minus ninety coulomb electron का चार्ज निकल के आ गया है by Millikan oil drop experiment. ठीक है, हमने अच्छी तरीके से उसको समझ लिया है। अब आप देखिए mass of electron, basically mass कैसे निकलेगा इलेक्ट्रॉन का, बहुत ही इजी है। कैसे निकलेगा आप देखो इधर कि हम हमारे पास चार्ज तो आ चुका है इलेक्ट्रॉन का, चार्ज आ चुका है, जिसको मैं एक बार लिख सकती हूँ, ई से लिख देती हूँ चार्ज को, ठीक है, क्यू से भी लिख सकते हो आप। अपॉन हमें क्या पता है, ई बाय एम रेशियो भी पता है ना हमें इलेक्ट्रॉन का, sorry E by M ratio पता है ना हमें, तो ई बाय एम रेशियो किसने निकाला था, सर जे जे थॉम्सन ने। तो देखिए उसकी वैल्यू ये रही, ई बाय एम रेशियो की, चार्ज हमने निकाल लिया ये रहा। इन दोनों को डिवाइड करोगे तो ऑब्वियस सी बात है ये ई से ई कट जाएगा और वैल्यू किसकी आ जाएगी, मास की। तो मास कितना आया है इलेक्ट्रॉन का, 9.1 multiply by ten raise to the power minus thirty one K G. बात आई समझ में? इस तरीके से with the help of charge and ratio of E by M हम लोगों ने क्या निकाल लिया, मास निकाल दिया इलेक्ट्रॉन का। और ये जो वैल्यू है आपको अच्छी तरीके से लर्न होनी चाहिए। ठीक है, चलो आज के लिए इस क्लास में हम सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे। आगे का लेक्चर तो आप दे, आपने देख ही लिया होगा कि हम लोग क्या पढ़ेंगे आगे के लेक्चर में। हम लोग आगे के लेक्चर में पढ़ेंगे डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन। ये लेक्चर मैं बहुत लंबा नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मैं शॉर्ट लेक्चर बना रही हूँ ताकि आप अच्छी तरीके से उसको समझ पाओ। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में ढंग से पढ़ेंगे क्या कि प्रोटॉन की डिस्कवरी कैसे हुई, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी कैसे हुई। तो चलिए आज के लिए थैंक यू सो मच, इतना ही हम लोग करेंगे।